Hello students, myself Yogendra Bagadia, team botany CLC Sikar. बच्चों आज अपन MOTIVATIONAL TEST SERIES के थ्रू जो एनसीईआरटी के अंदर जो चैप्टर दे रखे हैं, living world, cell, biomolecule, biological classification, cell cycle and cell division, जो भी एनसीईआरटी बेस्ड जो क्वेश्चन वो सारे जो आपने पेपर में सॉल्व किए, ठीक है ना, वो सारे यहाँ पर वन बाय वन करके यहाँ पर सॉल्यूशन करेंगे। उम्मीद है पेपर आपका बहुत अच्छा गया है, ठीक है। फिर भी अगर कोई ऐसे क्वेश्चन जो कॉन्सेप्ट बेस्ड है या कोई स्टेटमेंट बेस्ड है, अगर कोई गलत हो गया तो उसको अपने को इस वीडियो के माध्यम से जो है वो बिल्कुल सही करना और आगे के लिए अपने को प्रिपेयर होना है, तैयार होना है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। Which of the following is correct statement, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो जो चार स्टेटमेंट दे रखे हैं उसमें से सही अपने को सेलेक्ट करना है। A multicellular organism grow by cell division, बिल्कुल सही बात है। In majority of higher animals and plants grow and reproduce are mutually inclusive event, ठीक है। जो हायर एनिमल्स होते हैं, it means multicellular organism, उनके अंदर इंक्लूसिव इवेंट नहीं होता, एक्सक्लूसिव इवेंट होता है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। Mountain and boulders show intrinsic growth, extrinsic growth होती है, उनके अंदर बाह्य वृद्धि होती है, न कि आंतरिक वृद्धि होती है। No living object do not grow, निर्जीव वस्तुएं वृद्धि नहीं करती है, ठीक है। तो निर्जीव वस्तुएं के अंदर भी क्या होती है, वृद्धि होती है, क्योंकि वृद्धि नो लिविंग और लिविंग दोनों के अंदर देखने को मिलता है। तो इसका आंसर जो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, क्योंकि सही स्टेटमेंट इसके अंदर पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर, scientific name of an organism is based on principle and criteria provided in ICBN, International Code of Botanical Nomenclature. It can be said. अब इसके अकॉर्डिंग क्या है, देखो आईसीबीएन एक ब्रांच है, उसके अकॉर्डिंग जो है अगर अपन बात करें तो क्या कहेंगे एक जीव के बारे में, is acellular, has cellulosic cell wall, lack nucleus, show holozoic mode of nutrition. Plants के रिगार्डिंग में बात हो रही है और अपन जानते हैं प्लांट्स के अंदर इन चारों ऑप्शन के अंदर जो ऑप्शन सही है वो है कौन सा, सेलुलोज का कोशिका भित्ति का उपस्थिति होना, क्योंकि केंद्रक जो है वो पाया जाता है, अकोशिकीय नहीं होते, प्राणी समभोजी ये प्लांट्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगा इसके अंदर। तो यहां पर जो आंसर जाएगा वो हो जाएगा second option. Next, metabolic reaction occur in, उपापचयी क्रियाएं होती है। देखो उपापचयी क्रियाएं किसके अंदर देखने को मिलता है, non living object only, non living being as well as in cell free system, living organism only, in vitro condition only. तो यहां पर अगर अपन उपापचयी क्रिया की बात करें तो ये यूनिक फीचर है या डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है किसका, लिविंग ऑर्गेनिज्म का होता है, ठीक है। इन विट्रो कंडीशन ओनली, केवल पात्र के अंदर ऐसा कहना बिल्कुल गलत है, तो इसके अंदर ऑप्शन जाएगा थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, The lowest common taxonomic category for rice and mango, चावल तथा आम के लिए सबसे निचले सब, निचले समान वर्गीकी। अगर अपन यहाँ पे देखें, देखो किंगडम, ठीक है, फिर उसके बाद में आता है डिवीजन, फिर उसके बाद में क्लास, फिर उसके बाद में ऑर्डर, फिर उसके बाद में फैमिली, फिर उसके बाद में जीनस, फिर उसके बाद में स्पीसीज आता है, ठीक है। तो इसमें अगर अपन सबसे लोवेस्ट देखें जो दोनों के लिए जो है वो आपके कॉमन होता है, किसके लिए, राइस और मैंगो के लिए, क्योंकि राइस और मैंगो का जो बॉटनिकल नेम है वो दोनों का क्या है, डिफरेंट है। इसका मतलब उसका जीनस भी डिफरेंट है और स्पीसीज भी क्या है, डिफरेंट है। बट फैमिली जो है वो एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया जो लोअर कैटेगरी के थ्रू रिप्रेजेंट किया जा रहा है। तो इसके अंदर आंसर जो जाएगा वो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर, तो फोर्थ का आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है identify the taxonomical aid on the basis of, uh, following information. इनमें से कुछ जो है वर्ग की सहायता से संबंधित कौन से हैं, देखो यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिए हैं। Educational institute maintain this for study and reference, it has collection of preserve plant and animals, ठीक है। अब इनमें से ये जो दोनों स्टेटमेंट है ये किससे रिलेटेड है, तो ये बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर जो टैक्सोनॉमिकल की है उसके अंदर जो है वो मेंशन कर रखा है। तो ये जो स्टेटमेंट होते हैं ये स्टेटमेंट किसके लिए रहेंगे, म्यूजियम के लिए रहेंगे, है ना, क्योंकि वहां पर प्रिजर्व किया जाता है, चाहे वो प्लांट्स हो चाहे वो आपके एनिमल्स हो, क्योंकि हर्बेरियम तो केवल प्लांट्स के लिए होता है, बोटनिकल गार्डन भी प्लांट्स के लिए होता है, कैटालॉग जो है वो आपके प्लांट और एनिमल दोनों के लिए। लेकिन ये जो प्रॉपर्टी है जो यहाँ पे बताया गया है वो प्रॉपर्टी किसके रिगार्डिंग में है, म्यूजियम के रिगार्डिंग में है। Next, which of the following is correct, निम्न में से कौन सा सही है। देखो यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं, एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट दे रखे हैं। Convolvulaceae and Solanaceae belong to the order Polemoniales. अब यहाँ पर कौन सा सही पूछा गया है इसके अंदर, ठीक है। The family Carnivora include order like Canidae and Felidae. अब ये गलत है, देखो कार्निवोरा ऑर्डर होता है और फैमिली होता है कैनिडी और फेलिडी होता है। Classification is a single step process, ये भी गलत है। मल्टी स्टेप प्रोसेस होता है, एक स्टेप में कभी भी कंप्लीट नहीं होता है। Taxonomical category are merely morphological aggregated, केवल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के बेस पे अपन डिफाइन नहीं कर सकते, क्लासिफाइड नहीं कर सकते। इसके लिए अपने को और भी कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन चाहिए, जैसे फॉर एग्जांपल बायोकेमिस्ट्री का हेल्प लेना पड़ता है या इवोल्यूशन का हेल्प लेना पड़ता है या एम्ब्रियोलॉजिकल जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उनका भी क्या करना पड़ता है, अपने को हेल्प लेना पड़ेगा। तो इसके अंदर जो आंसर जाएगा वो आंसर सही जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ये कॉन्वुलेसी और सोलेनेसी बिलोंग टू सेम ऑर्डर से है पॉलीमोनियल, जिसके अंदर मल्टीपल नंबर के अंदर आपके क्या होते हैं, सेपल्स और पेटल्स प्रेजेंट होते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा सिक्स के अंदर। नेक्स्ट है Which of the given is not an defining property of living beings? इनमें से कौन सा विशिष्ट लक्षण नहीं है? देखो मेटाबॉलिज्म लिविंग का डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, कॉन्शियसनेस भी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, ग्रोथ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन भी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। डिफाइनिंग प्रॉपर्टी का मीनिंग होता है <coughs> विदाउट एनी एक्सेप्शन, जो उस ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए, उसी को अपन क्या बोलते हैं, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी कहा जाता है। नेक्स्ट है, in which of two following organism reproduction and growth synonymy, ठीक है, समानार्थी या पर्यायवाची भी अपन इसको बोल सकते हैं हिंदी के अंदर। तो वो कैरेक्टर किसका होता है आपके, यूनिसेलुलर का होता है। तो यूनिसेलुलर में जीवाणु भी है, बैक्टीरिया भी है, यूनिसेलुलर एल्गी भी है, अमीबा भी यूनिसेलुलर होता है, पर ड्रोसोफिला जो है वो मल्टीसेलुलर होता है, एनिमल किंगडम के अंदर आता है और मल्टीसेलुलर कैटेगरी के अंदर आता है। तो उसमें पहले ग्रोथ होगा, फिर उसके बाद में क्या होगा, रिप्रोडक्शन होगा। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। नेक्स्ट है, how many genera given below following represent. देखो यहाँ पर सोलेनम दे रखा है, पैंथरा दे रखा है और सेपियंस दे रखा है। तो इसके अंदर देखो सोलेनम एनसीईआरटी में तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं, Solanum tuberosum, Solanum melongena, Solanum nigrum. Panthera से रिलेटेड भी तीन दे रखे हैं, Panthera leo, Panthera tigris, Panthera pardus, ठीक है। तो यहाँ पर सोलेनम जीनस में आता है, पैंथरा भी जीनस में आता है, बट सेपियंस जो है वो एक स्पीसीज है। तो यहाँ पे दो तो क्या हो जाएंगे आपके जेनेरा से रिलेटेड हो जाएंगे, ठीक है, नाइन्थ नंबर की अगर अपन कहें, और एक जो है वो स्पीसीज से रिलेटेड। तो आंसर क्या होगा इसके अंदर, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट देखो स्टेटमेंट दे रखे हैं यहाँ पर, ठीक है, biodiversity represent the number and type of organism on earth, the number of species that are known and described range between 1.7 या 17 से 18 लाख, ठीक है, बिल्कुल दोनों स्टेटमेंट सही है। अब ये पूछा गया है कि इसके अंदर एक्सप्लेनेशन है कि नहीं है। अब पॉइंट यहां पर यह है कि भाई 17 से लेकर के 18 लाख जो डाइवर्सिटी है एट प्रेजेंट जो डिस्कवर हो चुका है, और भी हैं जो अभी तक अननोन है, तो उसका अगर अपन कनेक्ट पॉइंट यहां पर लें, फर्स्ट जो ए है biodiversity represent the number and type of organism on earth, तो ये इसको कनेक्ट नहीं कर रहा है, मतलब इसको आप ये कह सकते हो एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, क्योंकि ये दोनों स्टेटमेंट अलग अलग है, दोनों ही सही है बट दोनों स्टेटमेंट अलग अलग है, बट ये कनेक्ट नहीं कर रहा है इसके अंदर है। तो इसका मतलब फर्स्ट और सेकंड दोनों ऑप्शन जो है वो आपके क्या होंगे, कनेक्ट होंगे। तो both A and B are correct, but B is not correct explanation of A, ठीक है। तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा कि भाई 17 से लेकर के 18, 17 से 18 लाख का होना ये जरूरी नहीं है कि उसके अंदर आपके represent the number and type of organism on earth, ठीक है। तो ये next, Which are based on the contrasting character generally in a pair called couplet. विपर्यासी लक्षण जो प्राय जोड़ों या जिन्हें युग्मित कहते हैं के आधार पर क्या कहलाते हैं। देखो इसका बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर एक पॉइंट दे रखा है, सेकंड ऑप्शन करके या की करके, तो इलेवेंथ का क्या जाएगा आपके सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the place where wild animal, देखो वाइल्ड एनिमल के लिए प्रोटेक्शन के लिए कौन सा होना चाहिए आपके, जूलॉजिकल पार्क होना चाहिए, तो इसके अंदर second option. Next, the main criteria for five kingdom classification used by him include, किस लक्षणों के आधार पर पांच जगत प्रणाली को हम वर्गीकृत करते हैं। देखो पांच जगत जो आर एच विटेकर ने दिया था उसका अगर अपन कैरेक्टरिस्टिक्स देखें तो यहाँ पर cell organisation, phylogenetic relation, mode of reproduction, more than one option, तो तीनों ही ऑप्शन आते हैं इसके अंदर, जिसके बेसिस पे आप कह सकते हो कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया था। तो थर्टीन नंबर का क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। Next, the most abundant of bacteria, प्रकृति में बहुलता से कौन से जीवाणु पाए जाते हैं, तो ऑटोट्रॉप भी होते हैं, वैसे हेटरोट्रॉप्स भी होते हैं, ऑटोट्रॉप भी हैं, ट्रोपस भी होते हैं और हेटेरोट्रोपस भी होते हैं। बट यहाँ पर जो नंबर की बात पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो कौन से होंगे आपके, हेटेरोट्रॉप्स हो जाएंगे। इनका नंबर क्या होता है, ज्यादा होता है। ऑटोट्रॉप्स भी है, देखो कीमोऑटोट्रॉप्स भी होते हैं, फोटो कीमोऑटोट्रॉप्स भी होते हैं, लेकिन हेटेरोट्रॉप्स का नंबर क्या है, सबसे ज्यादा रहेगा। तो 14 के अंदर क्या ऑप्शन आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट है archaebacteria differ from other bacteria in having a different structure, किस संरचना के आधार पर आर्की बैक्टीरिया को अन्य, अब देखो आर्की बैक्टीरिया के अंदर आपने तीन जो है वो ग्रुप पढ़े होंगे। एक तो पढ़ा है कौन सा, थर्मो एसिडोफिल्स, थर्मो एसिडोफिल्स, एक होता है हेलोफिल्स, हेलोफिल्स, और एक होता है मिथेनोजन्स। कौन से हो जाएंगे, मिथेनोजन्स हो जाएंगे। तो थर्मोएसिडोफिल्स जो है या हेलोफिल्स जो है, जो हाईली सॉल्टी एरिया में प्रेजेंट होता है, हाई सॉल्ट एरिया में प्रेजेंट होता है, तो ये उस कंडीशन में सर्वाइव कर सकता है, हाई टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकते हैं वो, इसीलिए क्योंकि उसके अंदर एक रिजिड और काफी कॉम्प्लिकेटेड जो है वो आपके क्या प्रेजेंट होती है, सेल वॉल प्रेजेंट होता है, जो शूडोपेप्टाइडोग्लाइकेन या शूडोम्यूरिन का बना होता है। तो इसके अंदर फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 16 में methanogen are present in the gut of, ठीक है ना, मिथेनोजेंस किसमें होते हैं, तो रूमिनेंट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर 16 में।
17 की बात करें, कौन से जीवाणु में इनकी कॉलोनी सामान्यतः जेली नुमा आवरण से ढकी होती है? देखो एनसीईआरटी में दे रखा है साइनोबैक्टीरिया। तो साइनोबैक्टीरिया के अंदर एक प्रोटेक्शन फॉर्म में मान लीजिए जो उसको जो पोल्यूटेंट एरिया में है उसमें इजीली ग्रोथ करने में क्या करता है, हेल्प करता है। तो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा साइनोबैक्टीरिया हो जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट अगर अपन देखें यहाँ पर bacteria oxidize various inorganic substance such as ammonia and use release, बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर एक पॉइंट दे रखा है और उसी को अपन क्या बोलते हैं, कीमो ऑटोट्रोप्स। अब कीमो ऑटोट्रोप्स के नाम पे एक तो सेकंड ऑप्शन जाएगा और कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रोप्स भी बोल सकते हैं, रसायन संश्लेषी स्वपोषी भी बोल सकते हैं, मतलब सेकंड और थर्ड दोनों स्टेटमेंट इसके अंदर काउंट किए जा सकते हैं। तो आंसर क्या जाएगा इसमें, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है cholera, typhoid, citrus canker disease caused by, ये सारे रोग किससे होते हैं, है ना, वायरस से नहीं होते हैं, ठीक है, प्रोटिस्टा से भी नहीं होते हैं, फंजाई से नहीं होते, किससे होते हैं, बैक्टीरिया से होते हैं। किससे होंगे, बैक्टीरिया से। जैसे कोलेरा है, विब्रियो कोलेरी, टाइफॉइड है, साल्मोनेला टाइफ्यूरियम, सिट्रस कैंकर है, जेंथोमोनास सिट्राई, ठीक है। तो इसके अंदर 19 के अंदर जो ऑप्शन जाएगा वो चला जाएगा फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है 20 नंबर में, which is microorganism that completely lack a cell wall and can survive without oxygen। किसकी बात हो रही है, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है ये, और ये है कौन से, माइकोप्लाज्मा हो जाएंगे, तो थर्ड ऑप्शन इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है अर्धसूत्री प्रक्रिया के अध्ययन के लिए उपयुक्त पदार्थ है। देखो अर्धसूत्री विभाजन का अगर अपने को या मियोसिस का स्टडी करना है तो लीफ के अंदर माइटोसिस होता है भाई, फ्लावर के अंदर जो मियोसिस देखने को मिल सकता है जब एंड्रोशियम गाइनोशियम बनता है, उसके अंदर मेल और फीमेल गेमीट का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। अनियन रूट के अंदर भी माइटोसिस होता है, स्टेम के अंदर भी क्या होता है, माइटोसिस होता है। तो इसका ऑप्शन क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा 21 का। नेक्स्ट है which are group included diatom and desmide, इनमें से डाइटम और डेस्माइड से सम्मिलित कौन सा है? देखो इसमें देखो एनसीईआरटी में दे रखा है क्राइसोफाइटा, एक दे रखा है डाइनोफ्लेजिलेट्स, एक दे रखा है यूग्लिनोइड्स और एक दे रखा है प्रोटोजोन्स, ठीक है। तो ये किससे बिलोंग करता है भाई, क्राइसोफाइट से बिलोंग करता है, तो सेकंड ऑप्शन इसके अंदर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है किस समूह के एक प्रोटीन युक्त पदार्थ की परत पेलिकल कहलाती है? तो पेलिकल जो है वो किसमें पाया जाता है, प्रोटोजोन्स के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। स्लाइम लेयर, यूग्लिनोइड्स, ठीक है ना, डाइटम्स, डाइटम्स क्राइसोफाइट्स में आते हैं। स्लाइम लेयर जो है वो आपके पेलिकल से रिलेटेड नहीं है। गोनियोलेक्स जो है वो डाइनोफ्लेजिलेट होता है, उसमें सेल वॉल होता है। यूग्लिनोइड्स के अंदर या यूग्लिना के अंदर क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन के बाहर की तरफ सेल वॉल नहीं होता, एक पेलिकल प्रोटीनियस नेचर का जो है वो एक परत होता है, उसी को क्या बोलते हैं, पेलिकल कहा जाता है। तो 23 का क्या आ जाएगा आपके सेकेंड ऑप्शन। नेक्स्ट Which are saprophytic protista, कौन सा मृतोपजीवी प्रोटिस्टा है, ठीक है ना। यूग्लिनोइड्स देखो ये फोटोसिंथेसिस भी करता है भाई, प्लांट और एनिमल्स के बीच का कनेक्टिंग लिंक है। गोल्डन एल्गी जो है वो, ए, क्राइसोफाइट्स में आते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। डाइनोफ्लेजिलेट्स भी फोटोसिंथेसिस करते हैं, बट स्लाइम मोल्ड्स जो है वो कैरेक्टर कुछ रिजेंबल करते हैं फंगस के, ठीक है ना। और ये सेप्रोफिटिक नेचर के होते हैं, जो डेड डीके कंपाउंड जो होते हैं, जो मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनको खाते हैं। तो इसके अंदर सेकंड ऑप्शन 24 के अंदर है। नेक्स्ट, निम्न में से कॉलम फर्स्ट और सेकंड का मिलान करना है। देखो ट्रिपेनोसोमा स्लीपिंग सिकनेस के लिए होता है, तो इसको एक बार अपन ट्रिपेनोसोमा के बारे में अमीबॉइड प्रोटोजोआ, तो 25 के अंदर अगर अपन कहें तो, सॉरी, अमीबॉइड नहीं, इसके अंदर देखो फ्लेजिलेटेड प्रोटोजोआ आएगा, ठीक है, क्योंकि दे रखा है ट्रिपेनोसोमा स्लीपिंग सिकनेस के लिए। पैरामीशियम जो है वो पैरामीशियम आ जाएगा सीलिएटेड प्रोटोजोआ के लिए। प्लाज्मोडियम जो है वो आ जाएगा किसके लिए, स्पोरोजोन्स के लिए। एंट अमीबा आ जाएगा अमीबॉइड प्रोटोजोआ के अंदर दे रखा है, तो यहाँ पर ए का तो आएगा थर्ड, ठीक है, ये भी है और ये भी है। पैरामीशियम जो है वो क्या आ जाएगा सीलिएटेड, तो इसके अंदर ये भी दे रखा है, ये भी दे रखा है, ठीक है। अब सी के बेसिस पे डिफरेंशिएट कर लो, इसमें फर्स्ट दे रखा है, इसमें फोर्थ नहीं होगा, ठीक है, तो इसका मतलब आंसर क्या होगा, थर्ड ऑप्शन चला जाएगा 25 के अंदर। नेक्स्ट है सेलुलोजिक कोश का भित्ति पाई जाती है, तो सेलुलोजिक कोश का भित्ति किसके अंदर पाई जाती है भाई? देखो मोनेरा में पेप्टाइडोग्लाइकेन का होती है, प्लांट में मिलता है, मोनेरा में फंगस में सेलुलोज का होता है, बट यहाँ पर मोनेरा साथ में ये नहीं होगा, एनिमल्स इनमें नहीं होगा, तो कौन सा ऑप्शन आएगा, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा 26 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट 27 में, तो 26 का क्या ऑप्शन आ गया इसके अंदर, सेकंड ऑप्शन है। अब देखो 27 में Golgi body and ER disappear in early prophase. Their recognition stage is a anaphase. इनके पुनः संगठन की अवस्था पश्चावस्था होती है, रीऑर्गेनाइज्ड, रीऑर्गेनाइज्ड स्टेज। देखो रीऑर्गेनाइज्ड होता है टीलोफेज के अंदर, तो ये स्टेटमेंट गलत है। डिसअपियर अर्ली प्रोफेज नहीं होता, लेट प्रोफेज होता है, तो मतलब ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो दोनों स्टेटमेंट क्या है यहाँ पर 27 के अंदर गलत दे रखे हैं, इसका मतलब ए इज फॉल्स, ठीक है, आर इज ट्रू और फॉल्स, तो फॉल्स हो जाएगा इसके अंदर है। आई बात समझिए इसमें, तो फोर्थ ऑप्शन चला जाएगा इसमें 27 के अंदर। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, The statement related to nuclear membrane, केंद्र की झिल्ली से संबंधित। अब देखो केंद्र की अगर अपन बात करें तो जो केंद्रक होता है उसमें बाहर की तरफ आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन, दो मेम्ब्रेन होती है, दोनों के बीच में क्या होता है, न्यूक्लियर पोर। अब दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, समानांतर है। अंतर केंद्र की अवकाश में नो डाउट कितना होता है, 10 से 50 नैनोमीटर का क्या होता है, डिस्टेंस होता है। बाहरी झिल्ली अंतर्प्रदेश जालिका से संबंधित होती है। तो इसमें से तीनों स्टेटमेंट क्या है, सही है, तो कोई भी कथन गलत नहीं है। तो 28 का अगर अपन कहें तो थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसमें, ठीक है। Next, which one of the following carry extra nuclear genetic material in cell. कोशिका में निम्न में से कौन सा अतिरिक्त केंद्र के आनुवंशिक पदार्थ रखता है, ठीक है। तो गोल्जी उपकरण में न्यूक्लियस नहीं होता, डीएनए नहीं होता। राइबोसोम के अंदर जो है वो भी डीएनए नहीं रखता है इसके अंदर है, ठीक है। गुणसूत्र, ठीक है, इसमें भी नहीं होगा। लेकिन लवक और सूत्र कणिका के अंदर क्या होगा, जैसे सपोज ये एक माइटोकॉन्ड्रिया है तो इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इस तरीके से एक संरचना हो गई इसमें, तो इसमें क्या होता है, एक सर्कुलर फॉर्म में क्या प्रेजेंट होता है, डीएनए प्रेजेंट होता है, ठीक है। अतिरिक्त केंद्र की है आनुवांशिक मतलब न्यूक्लियर जेनेटिक मटेरियल के अलावा जो है वो कौन सा रखेगा, तो इसके अंदर आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन। तो 29 का क्या चला जाएगा, फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट है, the body of euglenoid is flexible due to the presence of. Euglena का शरीर किसकी उपस्थिति के कारण लचीला होता है? देखो अभी बता रहे थे प्रोटीन युक्त पदार्थ की परत है जिसको अपन क्या बोलते हैं, पेलिकल, उसके कारण से क्या होता है, लचीलापन इसके अंदर क्या होता है, पाया जाता है। नेक्स्ट है spore in slime moulds. Slime mould के बीजाणु जो है वो किस तरीके से हैं, ठीक है, प्रतिकूल परिस्थितियों के दौरान बनते हैं, कोशिका भित्ति विहीन होते हैं, ठीक है ना, फ्लैजिला की सहायता से प्रकीर्णित होते हैं और प्लाज्मोडियम के अंदर बनते हैं, ठीक है। तो are form during unfavourable conditions. तो 31 के अंदर क्या चला जाएगा इसमें, है ना, are formed during unfavourable condition हो जाएगा। आर विदाउट सेल वॉल, ठीक है, तो सेल वॉल प्रेजेंट होता है उसके अंदर है। Are dispersed with help of flagella, ये भी गलत है क्योंकि फ्लैजिला उसमें नहीं होता है। इनसाइड द प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम के अंदर नहीं बनता, फ्रूटिंग बॉडी या फलन काय के अंदर निर्मित होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन सही। नेक्स्ट, गेहूं में रस्ट और स्मट डिजीज किससे संबंधित होता है? तो बेसिडियोमाइसिटिस से जो है वो आपके संबंधित होगा गेहूं में रस्ट और स्मट डिजीज। नेक्स्ट, उस अवस्था की पहचान करो जिसमें समजात गुणसूत्र पृथक होते हैं तथा अशिष्ट अर्ध गुणसूत्र आपस में जुड़े रहते हैं। तो इसमें बात किसकी की जा रही है, जैसे सपोज ये गुणसूत्र और ये भी इस तरीके से, ये हो गए कौन से गुणसूत्र, होमोलोगस क्रोमोसोम, और इनके ये वाले भाग हो गए सिस्टर क्रोमेटिड, ये भी कौन से हैं, सिस्टर क्रोमेटिड, बट ये कौन से हो गए, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड हो गए, ठीक है ना। तो अब इसमें स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो बोला जा रहा है तो उसके लिए राइट आंसर क्या जाएगा, एनाफेज फर्स्ट है, जिसमें क्रोमोसोम होमोलोगस क्रोमोसोम तो अलग होंगे, समजात गुणसूत्र तो अलग होंगे, लेकिन उनके सिस्टर क्रोमेटिड अभी भी उनके साथ क्या है, जुड़े हुए हैं, तो उसका ऑप्शन क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट है फंजाई में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। अब वो किन में होता है ये अपने को देखना है। देखो चार क्लास दे रखी है, फाइकोमाइसिटस, एस्कोमाइसिटस, बेसिडियोमाइसिटस और ड्यूट्रोमाइसिटस। तो ड्यूट्रोमाइसिटस में अभी भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नॉन नहीं है, ज्ञात नहीं है, तो उस बेसिस पे आप देखो कोलेक्टोट्राइकम ड्यूट्रोमाइसिटस में आता है, ट्राइकोडर्मा ड्यूट्रोमाइसिटस में आता है, अल्टरनेरिया ड्यूट्रोमाइसिटस में आता है। तो अब यहाँ पर बचा कौन सा, राइजोपस, ठीक है। तो राइजोपस के अंदर लैंगिक जनन क्या होता है, प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है जीवाणु भोजी वायरस, बैक्टीरियल वायरस, ठीक है ना, जो जीवाणु का भक्षण करता है, तो उसके लिए कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं। जीवाणुओं पर संक्रमण करता है, सामान्यतः द्विकुंडलित डीएनए होता है, बिल्कुल सही है। इन्हें माइकोप्लाज्मा भी कहते हैं, गलत है। प्रोटीन आवरण अनुपस्थित होता है, ये भी गलत, ये भी गलत। ए और बी क्या हो जाएगा आपके, सही हो जाएगा इसके अंदर है, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसमें। जीवाणु भोजी अपन ऐसे ही तो कहते हैं कि भाई इस तरीके से एक इसकी क्या हो गई संरचना, ठीक है, और इसके अंदर सामान्यतः क्या मिलेगा, डबल स्ट्रैंड डीएनए। अब ये कौन सी सेल को इन्फेक्ट करेगा, बैक्टीरियल सेल को, जैसे सपोज ई कोलाई हो गया, तो इसके अंदर अपना अनुवांशिक पदार्थ क्या करवा देगा, प्रवेश करवा देगा, ठीक है। नेक्स्ट है समसूत्री विभाजन के संदर्भ में दिए गए कोश का विभाजन के इस चित्र हेतु निम्न में से कौन सा दिया गया असत्य है कथन, ठीक है ना। इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है किसके रिगार्डिंग में, प्रोफेज टू मेटाफेज है। एक डायग्राम दे रखा है इसके अंदर है, ठीक है। अब इसमें ये देखो, यहाँ पर एनसीईआरटी में दे रखा है ट्रांजिशन फेज करके डायग्राम के अंदर, तो chromosome are moving toward equator plate, ठीक है, और represent the transition prophase to metaphase, बिल्कुल सही है, ये भी सही है। Spindle fibres are formed and centriole are react at the pole, बिल्कुल सही। Nuclear membrane is present while the nucleolus ER Golgi complex are disappear, nuclear membrane भी क्या हो जाता है, डिसअपियर। तो ये स्टेटमेंट इस डायग्राम से रिलेटेड नहीं होगा, सारे होंगे बट फोर्थ ऑप्शन इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगा। तो आंसर क्या जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है vacuole in a plant cell. Plant cell के अंदर जो रिक्तिका होती है वो किस तरीके से, देखो झिल्ली युक्त होगी, जल और उत्सर्जी पदार्थ भी क्या रहेंगे उसमें उपस्थित रहेंगे, झिल्ली भी नहीं होती, झिल्ली युक्त है, प्रोटीन लिपिड का संचय करती है, ठीक है, झिल्ली विहीन ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। तो सैंतीस का जो आंसर आएगा वो आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट Beside given out secretory vesicles, the Golgi apparatus is also concerned with the formation of स्रावी रिक्तिका उत्पन्न करने के अतिरिक्त गोल्जी उपकरण किसके निर्माण से संबंधित है? देखो यहाँ पर बात की जा रही है किसकी, देखो जैसे ये न्यूक्लियस है और इसके अंदर इस तरीके से क्या बना आपकी ईआर प्रेजेंट है, ईआर से क्या अटैच है आपकी गोल्जी बॉडी अटैच है, ठीक है। अब रिक्तिका उत्पन्न करने के अतिरिक्त गोल्जी उपकरण किसका कार्य करता है, तो यहाँ से कुछ वेसिकल्स पिंच ऑफ होकर के क्या बनाती है, लाइसोसोम का क्या करती है, निर्माण करती है। हाँ, लाइसोसोम से संबंधित जो एंजाइम्स है, हाइड्रोलाइटिक जो जल अपघटनीय एंजाइम्स है, वो कौन बनाता है, तो उसके लिए कौन होता है आपके आरईआर होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिम्मेदार होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, जो आंसर है वो आ जाएगा लाइसोसोम या लयन का है। तो 38 की अगर अपन बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन रहेगा इसमें, जो एक पार्ट है किसका, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का, एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम का क्या होगा, पार्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अब ये डायग्राम दे रखा है, एनसीईआरटी का डायग्राम है, अब इसको ध्यान से देखिएगा बिल्कुल, और इसमें क्या पूछा गया है, ठीक है। इसमें ये पूछा गया है ए बी सी डी, ठीक है ना, इसके अंदर क्या क्या कौन कौन सा मैच कर रहा है। तो इसमें आप ये देखो, जो सी है वो तो हो जाएगा न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस से संबंधित यहाँ पर ये दे रखा है न्यूक्लियस, तो यहाँ पर इससे संबंधित दो ऑप्शन आते हैं, ठीक है। अब इसके बाद में ये जो दे रखा है, ठीक है ना, तो क्वेश्चन नंबर अगर अपन कहें कि इसके अंदर एक ही अगर अपन बात करें, देखो ए जो है वो क्या मिलेगा इसके अंदर, ए मिलेगा रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। बी जो दे रखा है, बी क्या हो जाएगा इसके अंदर आपके, बी हो जाएगा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो जाएगा। सी बताई दिया इसके अंदर। डी जो है वो क्या हो जाएगा इसमें, डी जो है वो किसको डिनोट कर रहा है आपके स्पेस को, किसको डिनोट करेगा, साइटोप्लाज्म को। तो फर्स्ट ऑप्शन इसके अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, तो 39 का क्या आ जाएगा आपके, फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट है cytoskeleton is made up of, कोशिका पिंजर निर्मित होता है, किसका बना होता है भाई, प्रोटीन का बना होता है। किसका बना होगा, 40 नंबर के अंदर प्रोटीनियस नेचर का रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, आनुवांशिक रूप से निष्क्रिय और अतिसंघनित टाइटली पैक्ड डीएनए क्षेत्र होता है। देखो टाइटली पैक्ड होता है, अगर अपन जैसे ये डीएनए की बात करें तो इसके अंदर इस तरीके से जो संरचना है और इस तरीके से जो एक संरचना हो गई इसमें, तो इसमें से ये जो भाग है इसको तो बोलते हैं यूक्रोमेटिन, क्या बोलेंगे, यूक्रोमेटिन, और इस वाले भाग को बोलेंगे हेटेरोक्रोमेटिन, क्या बोल देंगे? हेटेरोक्रोमेटिन बोल देंगे। ये तो हो गया यूक्रोमेटिन। और टाइटली पैक्ड पूछा है तो टाइटली पैक्ड क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन हो जाएगा 41 का, ठीक है। नेक्स्ट है द गोल्जी अपरेटस, गोल्जी उपकरण केवल जंतुओं में उपस्थित होता है, प्रोकैरियोटिक में उपस्थित नहीं होता है भाई। तीव्र एटीपी उत्पादन का स्थल ये भी नहीं है, प्रोटीन का रूपांतरण पैकेजिंग होती है, जंतुओं में नहीं होता, पादपों के अंदर भी होता है, या प्रोटिस्टा से लेकर के एनिमेलिया किंगडम तक होता है। तो 42 का क्या आंसर आ जाएगा इसके में? फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट, निम्न में से कुछ कथन है, उनमें से गलत कथन का चुनाव करना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट को देखना है। Large more numerous nucleoli are present in cell actively carried out protein synthesis, बिल्कुल सही है। जहां पर प्रोटीन सिंथेसिस का रेट जो है वो फास्ट होता है, वहां पर न्यूक्लियोलस का नंबर भी क्या होता है, आपके लार्ज साइज के तो नंबर में भी ज्यादा होते हैं। Nuclear pore allow bidirectional movement of molecules, बिल्कुल सही है। आरएनए और प्रोटीन का जो मूवमेंट होता है वो बाईडायरेक्शनली होता है न्यूक्लियर पोर के through. Cytoskeleton is a glycolipid, ये गलत है भाई। साइटोस्केलेटन जो है वो किसका बना होता है? प्रोटीनियस नेचर का होता है, ये गलत हो गया। Steroid hormone are synthesize Golgi complex, ये भी गलत है क्योंकि गोल्जी कॉम्प्लेक्स नहीं बनाता, उसको स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाती है। तो 43 का अगर अपन कहें तो क्या आंसर आ जाएगा इसमें? ए और बी। लेकिन अब पूछा क्या है इसमें, गलत पूछा है तो ए और बी तो सही हो गए और सी और डी क्या हो गए, गलत हो गई। नील हरित शैवाल सदस्य, blue green algae are member of, तो ब्लू ग्रीन एल्गी किसका सदस्य है? मोनेरा का है, ठीक है, तो मोनेरा का सदस्य हो जाएगा। तो 44 का इसमें क्या आ जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट है find the correct set of structure organelle not surrounded by membrane. अब मेम्ब्रेन से आबद्धित कौन से नहीं है? देखो राइबोसोम नहीं है, तारककाय नहीं है, लाइसोसोम है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। पेरोक्सिसोम है, केंद्रिका भी नहीं होता है, राइबोसोम, लेकिन ये है, ठीक है। राइबोसोम नहीं है, केंद्रिका भी नहीं है, तारक केंद्र, ये ऑप्शन चला जाएगा। केंद्रिका स्पीडियोसोम ये भी होता है, मेम्ब्रेनस होता है, राइबोसोम नहीं होता, तो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा इसमें। मेम्ब्रेन का एक सीक्वेंस, एक सेट पूछा है आपसे, ठीक है। तो 46 की बात करें तो सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट इज इनडायरेक्टली, ठीक है, मेजर ऑफ, तो किसको मेजरमेंट करता है? राइबोसोम के घनत्व, बिल्कुल एनसीईआरटी का एक स्टेटमेंट दे रखा है राइबोसोम वाले टॉपिक के अंदर, डेंसिटी एंड साइज, ठीक है। तो अपकेंद्रण के द्वारा, सेंट्रीफ्यूगेशन के द्वारा इसको क्या किया जाता है, अवक्षेपित करवाया जाता है। तो थर्ड ऑप्शन इसके अंदर 46 का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है तर्कु उपकरण का निर्माण किससे होता है भाई? ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना होता है, लेकिन कौन सी अवस्था के अंदर होता है? तो जी टू अवस्था के अंदर आप कह सकते हो। और ये अब पूछा क्या इसके अंदर, spindle apparatus is form during, कब होगा? जब सेल डिवीजन के टाइम, या cell division in plant cell, या फ्लैजिला फॉर्मेशन, या क्रोमोसोम फॉर्मेशन। तो जंतु कोशिका में कोशिका विभाजन, पादप कोशिका के अंदर जो है वो आपके कोशिका विभाजन, ठीक है ना, पादप कोशिका में। अब इसमें पॉइंट यहां पर ये है cell division in plant cell, क्योंकि पादप के अंदर तर्कु तंतु क्या होते हैं, अनुपस्थित होते हैं। पादप कोशिका में तर्कु तंतु क्या होंगे, अनुपस्थित होंगे, ठीक है। लेकिन जंतु कोशिका में क्या होंगे, उपस्थित रहेंगे। तो फर्स्ट ऑप्शन इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो 47 का क्या हो गया इसमें, first option. Next, on what pH enzyme of lysosome active activity, ठीक है, किस पीएच पर लाइसोसोम के एंजाइम क्रियाशील होते हैं, लाइसोसोम एक्टिवेट्स, ठीक है ना, on what pH enzyme of lysosome activates, ठीक है ना। तो एक रेंज लेके चले तो थ्री टू फाइव रेंज होता है, ठीक है, क्योंकि एसिडिक नेचर में ही ये सक्रिय होते हैं या क्रियाशील होते हैं। तो यहाँ पर एसिडिक के नाम पे फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है, तो 48 का क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। एक तारक काय में दोनों तारक के अंदर के मध्य कौन सा, देखो तारक काय की बात करें तो ये इसका एमोर्फस क्या हो गया आपके एरिया हो गया। अब इसके अंदर इस तरीके से क्या होते हैं आपके सेंट्रियोल क्या होते हैं, अरेंज होते हैं, ठीक है। तो ये जो एंगल है ये एंगल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री का एंगल हो जाएगा। तो आंसर क्या चला जाएगा 49 के अंदर, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट, तर्कु तंतु के लिए प्रोटीन निर्माण कोश का चक्र की किस अवस्था में होता है? तो अभी बताया था spindle fibre formation G one S G two M, ये सेल साइकिल का हो गया। तो जी टू के अंदर क्या होता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन का क्या होता है, अरेंजमेंट होता है या सिंथेसिस होता है, जिससे क्रोमोसोम को क्या किया जा सके, सेपरेट करवाया जा सके। तो कौन सी फेज में आ जाएगा, जी टू फेज के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉलीसोम किसका बना होता है? Polysome is made up of, ठीक है, तो पॉलीसोम बैक्टीरिया के अंदर होता है, जीवाणु कोशिका के अंदर होता है, और उसके अंदर ये एक अगर एमआरएनए है, मैसेंजर आरएनए है, तो इस मैसेंजर आरएनए पर एक से अधिक क्या लगे रहते हैं, राइबोसोम लगे होते हैं। उसी संरचना को क्या बोलते हैं, पॉलीसोम। तो many ribosome which are attached to a single strand mRNA. तो 51 का क्या आंसर हो जाएगा इसमें, third option. Next, how much time is take complete a cell cycle in yeast. देखो ईस्ट के अंदर एनसीईआरटी में दो डाटा दे रखे हैं, एक तो ह्यूमन सेल का दे रखा है 24 आवर और एक ईस्ट का दे रखा है कितना, 90 मिनट। 90 मिनट मतलब वन एंड हाफ, डेढ़ घंटे के अंदर एक सेल साइकिल जो है वो कंप्लीट हो जाता है इसके अंदर। तो सेकंड ऑप्शन आ जाएगा 52 के अंदर इसमें। Next, in which stage of a mitotic division chromosome decondensed and lose their individuality. समसूत्री विभाजन की किस अवस्था में क्रोमोसोम असंगठित हो जाते हैं तथा अपनी पहचान खो देते हैं? तो क्रोमोसोम जैसे सपोज ये इसके अंदर बनना स्टार्ट होते हैं ऐसे क्रोमोसोम ऐसे, ठीक है, इसके अंदर ये बनेंगे, लेकिन इसका जस्ट अपोजिट आप कह सकते हो कौन सा, प्रोफेज का जस्ट अपोजिट क्या होता है? टीलोफेज। तो टीलोफेज में इसकी आइडेंटिटी क्या हो जाती है? लॉस हो जाती है। तो फोर्थ ऑप्शन इसके अंदर आ जाएगा। तो 53 का क्या आंसर रहेगा? फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या चिकनी अंतःपर्दी जालिका निम्न में से किसका संश्लेषण के लिए विशिष्ट होती है? लिपिड और स्टेरॉइड बनाती है, प्रोटीन नहीं बनाती, वो आरईआर बनाते हैं। प्रोटीन वापस से नहीं होगा, प्रोटीन नहीं होगा, मतलब फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें 54 के अंदर फर्स्ट ऑप्शन। अंतर्विष्ट कायों के लिए कौन सा सत्य नहीं है? Which is not true for inclusions body. वे कोशिका द्रव्य में संग्रहित किए जाते हैं, झिल्ली तंत्र से आबद्धित नहीं होते, संचित पदार्थ नहीं होते हैं, इनमें से कोई नहीं। Store in cytoplasm, not bounded with membrane system, they are not reserve material, none of these. ठीक है, अंतर्विष्ट काय मतलब प्रोकैरियोटिक की बात की जा रही है, तो ये झिल्ली के द्वारा क्या होते हैं? आबद्धित नहीं होते हैं। ठीक है, तो वे झिल्ली तंत्र से आबद्धित नहीं होते हैं, बिल्कुल सही है। कोशिका द्रव्य में संग्रहित किए जाते हैं, बिल्कुल सही है। संचित पदार्थ नहीं रखते, संचित पदार्थ इनके अंदर होते हैं, तो ये गलत हो गया। सत्य नहीं पूछा है ना इसमें, इसमें पूछा है कौन सा? नॉट ट्रू, संचित पदार्थ होते हैं, तो थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर 55 का थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है which is not true for cisternae of Golgi complex. Golgi संकुल के सिस्टर्नी के लिए क्या सत्य नहीं है? वे अब इसमें देखो, इसमें they are stack parallel to each other, बिल्कुल सही। They are concentric arrange near the nucleus, they are cis trans. अब इसमें जैसे गोल्जी बॉडी की बात करें तो यहाँ पर इस तरीके से एक संरचना आपको देखने को मिलेगा इसमें, और ये वाला जो फेस है ये तो हो जाता है इसका कौन सा, सिस फेस या फॉर्मिंग फेस, और ये हो जाता है कौन सा, ट्रांस फेस हो जाता है। और ये बिल्कुल इसी तरीके से अरेंज होती है फर्स्ट ऑप्शन में अगर अपन बात करें। और सबसे पहले जो कैमिलियो गोल्गी था उसने इसको जो है वो किसके निकट देखा था, न्यूक्लियस के निकट देखने को मिला था, इसीलिए यहाँ पर ये स्टेटमेंट बोला गया, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है। इसका मतलब तीनों स्टेटमेंट गोल्जी बॉडी से रिलेटेड है। इसका मतलब यहाँ पर 56 की बात करें तो फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसमें, ठीक है। Next, which of following is not true for eukaryotic cell. ठीक है, यूकैरियोटिक कोशिका के लिए निम्न में से कौन सा सही नहीं है? देखो यूकैरियोटिक कोशिका में अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम होते हैं, इसके माइटोकॉन्ड्रिया में उपस्थित होते हैं, गलत है, सेवेंटी एस टाइप का होते हैं। अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम होते हैं, इसके कोशिका द्रव्य में उपस्थित होते हैं, बिल्कुल सही है। माइटोकॉन्ड्रिया वर्ताकार डीएनए युक्त होता है, बिल्कुल हम्म, सही बात है। झिल्ली युक्त कोशिकांग उपस्थित होते हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। कौन सा सही नहीं है, तो कौन सा सही नहीं होगा, फर्स्ट ऑप्शन ही हो जाएगा, क्योंकि उसमें कौन सा डीएनए होता है, कौन सा राइबोसोम होता है, सेवेंटी एस टाइप का क्या होता है, राइबोसोम होता है इसमें, ठीक है। Next, the correct statement for significant of mitosis is, समसूत्री विभाजन के महत्व के लिए सत्य कथन है, ठीक है। तो समसूत्री विभाजन के लिए equal distribution of chromosome, restoration of surface है, बिल्कुल सही है, मेंटेन द न्यूक्लियोप्लाज्मिक, बिल्कुल सही बात है, तीनों ही सही है, इसका मतलब उपरोक्त सभी हो जाएंगे। तो 58 का क्या आंसर हो जाएगा, fourth option. Next, match the column, ठीक है। अब कॉलम को मैच करना है तो उसको कैसे मैच करना है, देखो न्यूक्लियोसोम, यूक्रोमेटिन, हेटेरोक्रोमेटिन, हिस्टोन। अब यहाँ पे आप देखिएगा कि जो हिस्टोन प्रोटीन है उस हिस्टोन प्रोटीन पे कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिवली चार्ज होता है और बेसिक होता है। अब ये देखो यहाँ पर कौन सा मैच कर रहे हैं, चलो न्यूक्लियोसोम से देख लेते हैं, मैच कर लेते हैं, रिच इन आर्जिनिन, ठीक है ना, और ये होगा एफ और जी इसके अंदर फर्स्ट ऑप्शन से रिलेटेड हो जाएगा इसमें, रिच विथ लाइसिन और आर्जिनिन। तो 59 के अगर अपन कहें तो बीड ऑन स्ट्रिंग ये भी है, और 200 बेस पेयर ऑफ हेलिक्स ये जाएगा, रिच विथ लाइसिन और आर्जिनिन ये हिस्टोन प्रोटीन के लिए आता है, इसीलिए इस पे ऑल ओवर जो चार्ज आता है वो क्या आता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो सी और जी तो इसका हो जाएगा किसका, न्यूक्लियोसोम का। फिर इसके अंदर यूक्रोमेटिन के अंदर क्या होता है, लूजली पैक्ड रीजन होते हैं क्रोमेटिन के, तो बी आ गया। और फिर उसमें अगर अपन हाई लाइट स्टेनिंग पार्ट होता है ये भी सही है। फिर यू हेटेरोक्रोमेटिन की बात करें तो इसके अंदर क्या होगा, ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव ये हो जाएगा, बिल्कुल सही है। और हिस्टोन की बात करें तो एक तो पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन होता है और इसके साथ क्या होता है आपके रिच इन लाइसिन, तो इसका मतलब थर्ड ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। तो 59 का क्या चला जाएगा, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है which of following is correct for G zero या G naught stage of cell cycle, इनमें से कौन सा सत्य है, है ना, ट्रू। कोशिका चक्र की अवस्था, कोशिका उपापचय बिल्कुल गलत है, एक्टिव होती है। कोशिका प्रसार स्वतंत्र होता है, सेल प्रोलिफरेशन इंडिपेंडेंट बिल्कुल गलत बात है, इसे शांत अवस्था भी कहते हैं, क्विसेंट स्टेज भी कहते हैं, ये सही है इसके अंदर है, ठीक है। कोशिका का प्रसार नहीं होगा, ठीक है, इंडिपेंडेंट नहीं होता, ये सारा डिपेंडेंट होता है। जब रिक्वायरमेंट होती है तो वापस से क्या होता है, ये जी वन फेज में क्या कर जाती है, एंटर कर जाती है। जैसे अपन कहते हैं ये जी वन है, ये हो गया कौन सा एस, ये कौन सा हो गया जी टू, ये कौन सा हो गया एम। तो जब सेल इसमें एंटर करने वाली तो यहां से क्या कर जाती है, एग्जिट हो जाती है, या ज्यादा बेटर टर्म अगर अपन कहें तो सस्पेंड हो जाती है कुछ टाइम के लिए, और उसी को अपन क्या बोलते हैं, जी नोट कहते हैं, ठीक है। तो 60 के अंदर जो आंसर आएगा वो थर्ड ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट, कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को मैच करना है। न्यूक्लियोसोम, देखो न्यूक्लियोसोम, काइनेटोकोर, क्रोमोमियर है ना, क्रोमोमियर और हेट्रोक्रोमेटिन। तो यहाँ पर जो न्यूक्लियोसोम है वो न्यूक्लियोसोम इसके अंदर हिस्टोन ऑक्टामर एसोसिएटेड विथ किससे, डीएनए से। तो एक का अगर अपन 61 की बात करें तो यहाँ पर एक तो ये दे रखा है, एक ये दे रखा है, इसका मतलब ये नहीं है, ये नहीं है, ठीक है। काइनेटोकोर की बात करें तो काइनेटोकोर क्या होता है, disc shape protein structure associated with centromeric chromatin, ये बिल्कुल इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद में क्रोमोमियर, तो chromomere bead like accumulation chromatin sometime visual along chromonema, ये बिल्कुल सही है। इसमें इस तरीके से जो है वो आपके क्रोमोमियर, जैसे ये डीएनए हो गया, इस डीएनए के अंदर क्या होते हैं आपके इस तरीके से स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं इसमें, इसी को अपन क्या बोलते हैं, क्रोमोमियर। फिर हाईली और क्या होते हैं आपके कंडेंस्ड हो जाते हैं, ये देखने को मिलता है। हेट्रोक्रोमेटिन की बात करें तो dense part of nuclear material which is dark stain with basic dye, ये बिल्कुल सही है इसके अंदर है। तो इसमें जो है सेकंड ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर है। आगे बात समझे, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन क्या होगा इसमें 61 के अंदर, सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभाजित होती हुई पादप जंतु कोश का मुख्य अंतर क्या होता है? देखो मुख्य अंतर की बात करें तो सेल प्लेट जो है वो प्लांट सेल में होता है और सेल फर्रो किसमें होता है, आपके एनिमल सेल के अंदर होता है। और ये तीनों प्रोसेस जो है वो कॉमनली किसमें होते हैं, प्लांट सेल के अंदर भी होते हैं और किसमें होते हैं आपके एनिमल सेल के अंदर भी होते हैं, ठीक है ना। अगर अपन एक प्लांट की बात करें तो उनमें तीनों मिलेगा, सेल प्लेट जो है वो केवल प्लांट सेल के अंदर मिलेगा। तो 62 के अंदर अगर अपन देखें तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें। 63 the function of the centrosome is, तारककाय का क्या कार्य होता है भाई, तर्कु तंतुओं का निर्माण करना, formation of spindle fibre, osmoregulation नहीं होता, सिक्रेशन नहीं होता, प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होता, क्या काम होता है, फॉर्मेशन ऑफ स्पिंडल फाइबर्स, तर्कु तंतुओं क्या करवाना, निर्माण करवाना। 64 में which of the following is an incorrect statement, निम्न में से कौन सा असत्य कथन है? केंद्रिका एक झिल्ली से आबद्ध संरचना नहीं होती है, ठीक है ना। क्रोमेटिन में DNA, histone, non histone, during cell division chromatin is seen in nucleus. Secondary construction देखो, during cell division chromatin is seen in nucleus, chromatin नहीं दिखाई देता, फिर वो क्रोमेटिन जो है किसमें कन्वर्ट हो जाता है, क्रोमोसोम में कन्वर्ट हो जाता है। और सारे जो है वो स्टेटमेंट बिल्कुल ये दे रखा है, नॉन स्टेनिंग पार्ट होता है कौन सा, सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन। जैसे ये क्रोमोसोम हो गया, इस क्रोमोसोम के अंदर ये वाला जो भाग है जिसको आप सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन बोलते हो, सैटेलाइट बोलते हो, तो ये वाला जो भाग है वो क्या होता है आपके नॉन स्टेनिंग होता है। कौन सा होगा, नॉन स्टेनिंग, ये, ये जो भाग है, और यहीं पे क्या मिलेगा आपको, इसी को क्या बोलते हैं, क्षेत्र को क्या बोलते हैं, N O R, nuclear organisation region कहा जाता है। तो इसके अंदर आंसर जो जाएगा वो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, 64 के अंदर है। नेक्स्ट है, माइटोकॉन्ड्रिया की आधात्री में नहीं होता, माइटोकॉन्ड्रिया की आधात्री में matrix of mitochondria does not content. तो माइटोकॉन्ड्रिया के आधात्री में क्या होगा, सिंगल लीनियर नहीं होता, सर्कुलर होता है, फ्यू आरएनए होते हैं, सेवेंटी एस राइबोसोम होता है, कंपोनेंट फॉर प्रोटीन सिंथेसिस होता है। इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं, semi autonomous cell organelle. Mitochondria और प्लास्टिड को सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल कहा जाता है। ये कुछ प्रोटीन बना सकता है, सारे प्रोटीन नहीं बना सकता, लेकिन कुछ प्रोटीन सिंथेसाइज कर सकता है। तो 64 का क्या जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट, उच्च स्तर पर क्रोमेटिन की पैकेजिंग के लिए प्रोटीन के अतिरिक्त समुच्चय की आवश्यकता होती है, जो कि सम्मिलित रूप से कहलाता है। तो पैकेजिंग के लिए हिस्टोन प्रोटीन तो चाहिए चाहिए, बट साथ में कौन से चाहिए, नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन की भी क्या होती है, आवश्यकता होती है। तो इसका आ जाएगा सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट है लोकोमोशन, एरिएशन, फीडिंग, सर्कुलेशन। देखो इसके लिए जो बेसिकली जिम्मेदार है वो जिम्मेदार कौन सा होगा, पिलाई रिस्पॉन्सिबल होता है। तो 67 की अगर अपन बात करें तो पक्षमाभ या सीलिया जाएगा। अगर अपन ये कहेंगे जैसे ये एक जो है क्या हो गया आपके पैरामीशियम, और इस पैरामीशियम पर इस तरीके से क्या लगे हुए हैं आपके सीलिया, जो इक्वल साइज के होते हैं, ठीक है, ये सीलिया लगे हुए। तो ये जो सीलिया है ये सीलिया क्या करते हैं, लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, एरेशन में हेल्प करते हैं, फीडिंग के अंदर भी, जैसे कोई भी फूड पार्टिकल है इस फूड पार्टिकल को अंदर की तरफ जो है वो धकेलने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, और सर्कुलेशन में भी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। सर्कुलेशन वो नहीं ब्लड सर्कुलेशन वाला, सर्कुलेशन मतलब जिससे एटमॉस्फेयर के अंदर जिस वातावरण में पाया जा रहा है वहां पर इसके संबंधित है, ठीक है ना, तो उससे संबंधित है। तो 67 का फर्स्ट है। तो 68 क्वेश्चन नंबर की बात अगर अपन करें तो यहाँ पर राइबोसोम मुख्य रूप से बना होता है, तो किसका बना होता है, आरएनपी, राइबोन्यूक्लियो प्रोटीन का बना होता है। राइबोन्यूक्लियो प्रोटीन के अंदर क्या आते हैं, राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन आते हैं, तो थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट सेंट्रियोल बेसल बॉडी, तो बेसल बॉडी के अंदर अपन जानते हैं नाइन प्लस जीरो का क्या होता है, अरेंजमेंट होता है। नाइन प्लस जीरो के अंदर ट्रिपलेट फॉर्म के अंदर क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना। ट्रिपलेट फॉर्म में क्या होंगे, एनसीईआरटी में एक डायग्राम दे रखा है उसके अंदर ट्रिपलेट फॉर्म में क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। तो ट्रिपलेट पेरिफेरल होंगे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से पेरिफेरल व्यवस्थित होंगे इसमें, और सेम लगभग क्या होते हैं, डिस्टेंस पे होते हैं इसके अंदर, और सेंटर में जो है वो आपके क्या होता है इस तरीके से नॉन जो है वो आपके ट्यूबुलिन प्रोटीन का नहीं बना होता, ये सारे किसके बने होते हैं, ट्यूबुलिन प्रोटीन के बने होते हैं। तो 69 का फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट है सेवेंटी की, प्रत्येक कोशिका में सूत्रकणिका की संख्या भिन्न होती है, क्यों होती है भाई? फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी के कारण से। जैसे अपन कहते हैं एक नॉर्मल ह्यूमन सेल और एक बर्ड की जो मसल सेल्स है, ह्यूमन की मसल सेल्स और बर्ड की एक मसल सेल्स है, दोनों के अंदर नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया किसमें ज्यादा होता है? तो बर्ड की मसल सेल्स में, क्योंकि वहां पर ज्यादा एनर्जी जो है वेस्ट करना पड़ता है, और जहां पर ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वहां पर power house of the cell जो अपन बोल रहे हैं इसको, सेल ऑर्गेनेल को, उसका नंबर क्या होता है आपके ज्यादा होता है। तो सेवेंटी का क्या जाएगा? सेकेंड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट है which are following not macromolecules, निम्न में से कौन सा वृहद जीवाणु नहीं है? तो सेकंड ऑप्शन लिपिड जो है वो आपके किसमें नहीं आता, ठीक है ना, नॉट मैक्रोमोलिक्यूल्स किस पे आता है? माइक्रो मॉलिक्यूल्स के अंदर क्या किया जाता है? कंसीडर किया जाता है। तो 71 के अंदर सेकंड ऑप्शन इसमें, ठीक है। 72 एरोमेटिक अमीनो एसिड, देखो एरोमेटिक अमीनो एसिड के नाम पे एनसीईआरटी में तीन दे रखे हैं, ठीक है, और वो तीन कौन कौन से? ट्रिप्टोफैन है, टायरोसिन है और फेनाइल एलेनिन है। तो यहाँ पर टायरोसिन दे रखा है, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा 72 के अंदर है। 73 की बात करें तो एमिनो एसिड्स की जो चेन होती है, जैसे ये एमिनो एसिड हो गया, ये एमिनो एसिड है, ये एमिनो एसिड हो गया, इसकी जो चेन होती है वही चेन क्या बनाती है? प्रोटीन का फॉर्मेशन करती है। और प्रोटीन के अंदर 20 टाइप के क्या होते हैं? एमिनो एसिड्स देखने को मिलते हैं। तो ये होमोपॉलीमर फॉर्म में कभी नहीं होगा, किस फॉर्म में होगा? हेटेरोपॉलीमर फॉर्म में होगा एंड नॉट इन होमोपॉलीमर। तो सेकंड ऑप्शन आ जाएगा 73 का इसके अंदर है। नेक्स्ट है संपूर्ण जैवमंडल में सर्वाधिक पाए जाने वाला कौन सा है? रूबिस्को, ठीक है। अगर एनिमल किंगडम की बात करें तो कोलेजन, पर जैवमंडल की पूछा है तो रूबिस्को हो जाएगा, राइबुलोज बाइफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज। तो 74 का फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है। 75 का एपोएंजाइम, देखो एपोएंजाइम की बात करें तो यहां पर आता है holo enzyme is equal to apo enzyme plus cofactor, और को फैक्टर के अंदर आते हैं तीन, प्रोस्थेटिक ग्रुप आता है, कोएंजाइम आता है और मेटल आयंस आते हैं। तो जो प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है वो टाइटली क्या होता है? अटैच होता है, नॉन प्रोटीनियस नेचर का होता है। तो 75 का क्या जाएगा? सेकंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है, अब ये जो रिएक्शन है जो छह टाइप के इसमें दे रखे हैं वो किसको डिनोट कर रहा है? आपकी ट्रांसफरेज। किसको डिनोट कर रहा है? ट्रांसफरेज को डिनोट कर रहा है, ठीक है ना। ये जो रिएक्शन दे रखा है इस क्वेश्चन के अंदर उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है फर्स्ट और सेकंड कॉलम का मैच करना है। देखो एक टेबल दे रखा है बायोमोलिक्यूल वाले चैप्टर के अंदर, वो एज इट इज याद रखना है। उस पर क्वेश्चन जो है वो as it is column first इसी तरीके से पैटर्न किया जाता है, ठीक है ना। तो पिगमेंट्स की बात करें तो पिगमेंट्स में आता है एंथोसाइनिन। एल्केलॉइड्स की बात करें तो एल्केलॉइड्स के अंदर आ जाएगा कोडीन, ठीक है। टॉक्सिन की बात करें तो आ जाएगा एब्रीन। ड्रग की बात करें तो विनब्लास्टिन। अब देख लो पिगमेंट के नाम पे यहाँ पर, ठीक है, एल्केलॉइड्स के नाम पे फोर्थ ऑप्शन आ गया इसमें, ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन। फिर टॉक्सिक की बात करें तो एब्रीन आ गया, फिर उसके बाद में ड्रग की बात करें तो विनब्लास्टिन आ गया, तो फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसमें 77 का। नेक्स्ट है which structure is absolute necessary for the many biological activity of protein. Protein की कौन सी संरचना जैविक क्रियाकलापों के लिए नितांत आवश्यक होती है? तो अगर एंजाइम है तो एंजाइम के अंदर मोस्टली जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है वो कौन सी होती है? टर्सरी होती है या तृतीयक रूप से पाई जाती है। तो 78 की अगर अपन कहें तो इसमें क्या आएगा? थर्ड ऑप्शन, ठीक है। Next in a polysaccharide chain, देखो पॉलीसेकेराइड चेन है, जैसे ये एक पॉलीसेकेराइड चेन हो गई, तो इसमें ये वाला जो एंड है ये तो लेफ्ट एंड के नाम से जाना जाता है, ठीक है, लेफ्ट एंड हो गया, और ये वाला जो एंड है वो कौन सा हो जाएगा? राइट एंड हो जाएगा। अब ये जो लेफ्ट एंड होता है, ये लेफ्ट एंड तो होता है कौन सा? नॉन रिड्यूसिंग या फिर नॉन रिएक्टिव, और ये कौन सा होता है आपके? रिड्यूसिंग होता है। अब देख लो इसके अंदर क्या पूछा है, राइट हैंड तो क्या हो जाएगा? रिड्यूसिंग, और लेफ्ट हैंड क्या हो जाएगा आपके? नॉन रिड्यूसिंग। तो 79 का क्या आ जाएगा इसके अंदर? थर्ड ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। एनसीईआरटी में एक स्टेटमेंट दे रखा है, 79 का क्या होगा भाई? थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट है मैक्रोमोलिक्यूल ऑफ इन्यूलिन, ठीक है ना, पॉलीमर होता है किसका? फ्रक्टोज का पॉलीमर होता है। जो एक दहलिया एक पादप होता है उसकी जड़ों से क्या किया जाता है, इसको प्राप्त किया जाता है। तो 80 का क्या जाएगा? Second option. Next meiosis second is characteristics by, है ना, अभिलाक्षणिक क्या है इसके अंदर? तो आप ये कह सकते हो कि अर्ध गुणसूत्रों का क्या होता है? पृथक्कीकरण होता है। क्या होगा? अर्ध गुणसूत्रों का क्या होता है भाई? पृथक्कीकरण होता है, सेपरेशन ऑफ क्रोमेटिड। तो थर्ड ऑप्शन इसमें। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा सुमेलित है? देखो मेटासेंट्रिक एनसीईआरटी में डायग्राम दे रखे हैं, तो मेटासेंट्रिक का तो मीनिंग क्या होता है? एट द मिडिल, तो ए का सी है। अब ए का सी इसमें एक ही ऑप्शन है भाई, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा 82 का, ठीक है। नेक्स्ट है दिए गए मिलान गुणसूत्र बिंदु का विघटन, कुछ पॉइंट दे रखे हैं, इनमें से देखो करेक्ट कौन से, इनकरेक्ट कौन से। स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर बिल्कुल सही बात है, न्यूक्लियस रीअपियर बिल्कुल सही है, separation of homologous dyad, dyad condition जो है वो प्रोफेज फर्स्ट में ही देखने को मिलता है, ठीक है। कहां से स्टार्ट होता है आपके लेप्टोटीन का, ठीक है ना, फिर जाइगोटीन में स्पष्ट रूप से क्लियरली देखने को मिल जाता है, तो ये गलत हो गया। क्रोमोसोम डुप्लीकेशन, क्रोमोसोम का डुप्लीकेशन एस फेज में होता है, नहीं कि जी टू फेज में है। तो 83 का जो आंसर है वो आंसर क्या आ जाएगा? सेकंड ऑप्शन आ जाएगा, ए और बी, ठीक है। नेक्स्ट कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं, initiation of process of chromatin condensation, separation of the duplicate centriole, initiation of assembly of mitotic spindle. अब ये जो स्टेटमेंट है वो सेल साइकिल के कौन सी फेज से रिलेटेड है, तो प्रोफेज से रिलेटेड हो जाएंगे सारे स्टेटमेंट। ये एक एनसीईआरटी में दे भी रखा है इसके अंदर, तो सेकंड ऑप्शन आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट है इन जाइगोट, जाइगोट के अंदर अगर डीएनए का अमाउंट 20 पिकोग्राम है, अब देखो जी वन, एस, जी टू और एम ये फेज है, तो जी वन में क्या कह रहा है ये 20 पिकोग्राम है of interphase in meiosis division, then amount of DNA is S in S phase और टीलोफेज सेकंड है। अब यहां पर पॉइंट ये है कि जो जाइगोट है उसमें बोल दिया 20 पिकोग्राम है, मतलब टू एन है, ठीक है। अब इसके अंदर आगे का अगर अपन कहें of DNA in G one phase of interphase, इसमें इंटरफेज के अंदर कितना हो जाएगा आपके डबल, ठीक है, क्योंकि जाइगोट है ना, if zygote content 20 picogram of DNA in G one phase of interphase in meiosis division, then amount of DNA in S phase, ठीक है, जाइगोट के अंदर था, अब उसमें क्या हो रहा है मियोसिस हो रहा है, तो मियोसिस के अंदर कह रहा है कितना 20 पिकोग्राम है, ठीक है ना। अब ये क्या कह रहा है कि एस फेज के अंदर कितना होगा, तो सीधी सी बात है एस का फेज के अंदर क्या होगा डीएनए डुप्लीकेशन होता है, तो 20 का कितना हो जाएगा 40 पिकोग्राम हो जाएगा। इसके अंदर भी क्या होगा 40 पिकोग्राम रहेगा। लेकिन जो एम फेज है उस एम फेज के अंदर एम फर्स्ट भी आता है और एम सेकेंड भी आता है, और एम फर्स्ट में तो कितना रहेगा 20 पिकोग्राम पर कोश सेल के अंदर, और इसमें कितना हो जाएगा 10 पिकोग्राम। तो अगर अपन ये कहें कि भाई टीलोफेज सेकंड के अंदर प्रत्येक न्यूक्लियस के अंदर डीएनए की मात्रा कितनी हो जाएगी 10 पिकोग्राम हो जाएगी, कितनी हो जाएगी 10 पिकोग्राम हो जाएगी, ठीक है। तो यहां पर जो आंसर है 85 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहां पर क्या चला जाएगा फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है सूत्रकणिका से संबंधित एंजाइम, ठीक है ना, enzyme associated with mitochondria present in, तो यहां पर अगर अपन कहें तो एंजाइम्स जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इनर मेम्ब्रेन पे भी होते हैं, आउटर मेम्ब्रेन पे भी होते हैं और पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस के अंदर भी होते हैं। तीनों जगह क्या होते हैं एंजाइम होते हैं। अब ईटीएस से रिलेटेड जो एंजाइम्स होते हैं वो होते हैं कहाँ पे, इनर मेम्ब्रेन पर होता है। क्रेब्स साइकिल से रिलेटेड जो है वो कहाँ पे होते हैं उसके मैट्रिक्स के अंदर, और कुछ एंजाइम जो है वो इनर मेम्ब्रेन पे भी होते हैं। तो एंजाइम तो तीनों जगह ही आपको देखने को मिलेंगे इसके अंदर है, तो उपरोक्त सभी या ऑल ऑफ दीज, ठीक है। नेक्स्ट है in which organelle electron transport system is present, किस कोशिकांग में इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र पाया जाता है, तो हरित लवक में भी होता है और सूत्रकणिका में भी होता है। केंद्रक में परिवहन ये जो ईटीएस होता है ये देखने को नहीं मिलता है। तो इसमें एक से अधिक विकल्प है, क्योंकि इसके अंदर भी क्या होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है इसके अंदर, और इसमें भी क्या होता है आपकी एटीपी का क्या होता है फॉर्मेशन होता है।
ठीक है, तो ईटीएस जो है वो आपके दोनों में ही देखने को मिलेगा। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो इलेक्ट्रॉन क्या करवाता है, स्थानांतरण करवाता है। तो फोर्थ ऑप्शन इसके अंदर आ जाएगा इसमें। ठीक है, next if you provide root tip, है ना, सेल का जो अनियन है उसका सेल अगर अपन ले तो उसमें गुणसूत्रों की संख्या जो है पूछी जाती है, तो इस कार्य के लिए कौन सी प्रावस्था सबसे Best है? तो मॉर्फोलॉजिकली अगर अपने को स्टडी करना है, आकारिक रूप से अगर अध्ययन करना है, मॉर्फोलॉजिकल या मॉर्फोलॉजी अगर उसकी स्टडी करनी है, तो सबसे Best जो स्टेज है वो Best स्टेज कौन सी है? मेटाफेज है। कौन सी हो जाएगी? मेटाफेज या मध्य अवस्था इसके अंदर हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन इसमें आ जाएगा। नेक्स्ट है विच इज रॉन्ग मैच, है ना, माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं शक्ति गृह, राइबोसोम प्रोटीन फैक्ट्री, हरित लवक कोशिका की रसोई, ईआर राइबोसोम फैक्ट्री। ईआर जो है वो राइबोसोम फैक्ट्री के नाम से नहीं जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि राइबोसोम बनता है कहाँ पे? न्यूक्लियोलस के अंदर बनता है, न कि ईआर पे बनता है। वहां पे तो प्रोटीन संश्लेषण के लिए जो है उस पे जुड़ता है, ठीक है, तो ये फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है राइबोसोम आर फाउंड ऑन, राइबोसोम पाए जाते हैं, तो राइबोसोम किस पे मिलेंगे? ये मिलेंगे आपके ईआर पे और केंद्र की झिल्ली पे भी देखने को मिलेंगे। सेकंड ऑप्शन आ जाएगा इसमें। नेक्स्ट, स्टार्च एक संग्रहित खाद्य है जो संग्रहित होता है। स्टार्च एक रिजर्व फूड मटेरियल है जो किसमें होगा? एमाइलोप्लास्ट के अंदर। तो 91 अगर अपन बात करें तो इसमें स्टार्च एक संग्रहित खाद्य है जो संग्रहित होता है। एमाइलोप्लास्ट के अंदर क्या होगा? संग्रहित होगा। इलियोप्लास्ट में संग्रहित नहीं होता है, एल्यूरोप्लास्ट में भी संग्रहित नहीं होता है इसके अंदर। तो 91 का क्या चला जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन। 91 का क्या रहेगा? फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट, प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोशिका आवरण की सबसे बाहरी परत कौन सी होती है? देखो प्रोकैरियोटिक कोशिका में अपन जानते हैं सबसे बाहर की ओर होता है ग्लाइकोकैलिक्स सेल एनवेलप के अंदर। बेसिक पॉइंट इसमें पूछा गया है, उसके अंदर की ओर होता है कौन सा? सेल वॉल, और सबसे अंदर की ओर होता है सेल मेम्ब्रेन। इस तरीके से इन तीनों परतों को मिलाकर के क्या कहा जाता है? सेल एनवेलप कहा जाता है, ठीक है। तो एनवेलप के अंदर सबसे बाहर की ओर क्या होगा? ग्लाइकोकैलिक्स हो जाएगा। तो 92 की बात करें तो क्या जाएगा? सेकंड ऑप्शन। 93 में कॉलम फर्स्ट और सेकंड का मैच करना है इसके अंदर। Typical bacterial cell, virus, PPL और टिपिकल यूकैरियोटिक सेल। तो टिपिकल यूकैरियोटिक सेल का कितना होता है? 10 से 20 माइक्रोमीटर। तो डी के अंदर सेकंड ऑप्शन इसमें दे रखा है। तो 93 का एनसीईआरटी के डाटा है, ठीक है। 94 की बात करें लयन कार्य भरपूर होता है किससे? जल अपघटनीय एंजाइम से या हाइड्रोलाइटिक एंजाइम से, तो सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट, गोल्जिकाई किसके निर्माण का प्रमुख स्थल है? तो गोल्जिकाई जो है वो किसके निर्माण का प्रमुख स्थल होगी भाई? ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड के निर्माण का क्या होती है? प्रमुख स्थल होती है, फोर्थ ऑप्शन हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें ये डायग्राम दे रखा है, उसमें से एक को आपको पहचानना है, तो मेटाफेज हो जाएगा, मेटाफेज के बाद में एनाफेज आता है, ठीक है ना। In which phase chromosome are generally observed, तो कौन सी फेज में होगा? ए फेज के अंदर, क्योंकि ये कौन सी फेज है? मेटाफेज, जिसमें पूर्ण रूप से क्रोमोसोम क्या हो जाते हैं? संघनित हो जाते हैं। तो 96 की बात करें तो क्या जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट है, एक कोश का जीवन प्रावस्था के दौरान अपने केंद्रक में 14 गुणसूत्र है, डीएनए की संख्या 2C है, तो जी टू अवस्था में सही कथन कितना होगा? जी वन एस जी टू। तो यहाँ पर अपन जानते हैं टू एन है, टू सी है, ठीक है ना। तो एस में कितने होंगे? टू एन फोर सी, इसमें भी कितने होंगे? टू एन और फोर सी हो जाएंगे। तो अब जी वन के, के अंदर दे रखा है फोर्टीन, तो फोर्टीन गुणसूत्र लेके इसमें भी फोर्टीन है, इसमें भी फोर्टीन हो जाएंगे, लेकिन डीएनए की मात्रा क्या हो जाएगी? डबल हो जाएगी, तो फोर्टीन गुणसूत्र हो जाएंगे, फोर सी डीएनए की क्या हो जाएगी? सांद्रता हो जाएगी कोशिका के अंदर, अगर अपन चाहे वो माइटोसिस के थ्रू चाहे वो आपके मियोसिस के थ्रू हो। तो 97 की अगर अपन कहें तो इसमें क्या जाएगा? First option. नेक्स्ट, अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट तथा अर्धसूत्री विभाजन सेकंड के मध्य की अवस्था कहलाती है, तो इंटरकाइनेसिस बोलते हैं या अंतराला अवस्था कहा जाता है। तो 98 का क्या जाएगा? सेकंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है, रिकॉम्बिनेज एंजाइम कार्यशील होता है, तो रिकॉम्बिनेज देखो लेप्टोटीन है, जाइगोटीन है, पैकाइटीन है, डिप्लोटीन है और डाइकाइनेसिस है। तो पैकाइटीन स्टेज के अंदर रिकॉम्बिनेज एंजाइम आता है, तो इसका आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन आ जाएगा। तो 99 का थर्ड ऑप्शन। 100 का निम्न कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है, और इनमें से विटेकर का जो क्लासिफिकेशन है उसके लिए कैरेक्टर कौन कौन से? Prokaryotic cell, cell wall, non cellulosic, body organised cellular, auto और हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर, ठीक है ना, आर क्रोमेटोफोर। तो इसमें क्रोमेटोफोर जो है जो बोला गया है वो सेकंड मोनेरा के लिए बोला गया है। प्रोकैरियोटिक सेल है, cell wall non cell peptidoglycan का बना होता है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन यूनिसेलुलर होता है, ठीक है ना, कोश के संगठन होता है, ऑटो और हेटेरो दोनों मिलते हैं, मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर आर क्या होते हैं, क्रोमेटोफोर होते हैं, ठीक है। तो ये सेकंड ऑप्शन इसमें आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों अपन ने जो है वो जो एनसीईआरटी के जो भी टॉपिक या जो चैप्टर थे वो सारे पेपर बेस्ड जो है वो अपन ने कवर कर लिए, ठीक है।